आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Adani Wilmar स्टॉक के बारे में, जहां इसके रिजल्ट ओवरऑल फ्लैट ही दिखे थे। वहीं एमडी का एक बहुत बड़ा बयान सामने आया था और कोहिनूर ब्रांड के अंदर हमने देखा कि जो एक्विजिशन हुआ, मल्टीपल एक्विजिशन हुई और आटा के क्षेत्र में तो पहले से ही कंपनी ऑलरेडी है, अब चावल के क्षेत्र में भी कंटिन्यूअस एक्विजिशन होते हुए दिख रहा है और ओवरऑल ये कंपनी फंडामेंटली अच्छा करते हुए दिख रही है। और Adani Wilmar के रिजल्ट से पहले विलमार इंटरनेशनल का रिजल्ट भी काफ़ी शानदार रहा था। हालांकि चूंकि ये स्टॉक ऑलरेडी लगभग 300 के अराउंड के आसपास शूटअप हो चुका था और थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन का फियर जो ग्लोबल आ रहा है, जिसके कारण प्रॉफिट बुकिंग और शॉर्ट सेलिंग आप दोनों कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर दिख रहा है और इस स्टॉक में भी लोअर सर्किट लगते हुए दिख रहा है और लगभग 26 से 30 परसेंट तक का गिरावट मात्र पाँच दिन के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में आते हुए दिखा है। ऑल टाइम हाई से लगभग 25 percent stock all time high जहां इस स्टॉक का आठ सौ सत्तावन के आसपास का था, वहीं इस समय ये स्टॉक 650 के आसपास का है और 25 परसेंट तक का करेक्शन इस स्टॉक में दिख चुका है। मेरा पर्सनली मानना है, अगर आप चाहे तो आप इस स्टॉक का अगर वीकली या फिर डेली टाइम फ्रेम देखेंगे तो नेक्स्ट सपोर्ट इस स्टॉक में 550 के आसपास का लगता है, यानी जहां ऑलरेडी 25 परसेंट के आसपास का करेक्शन है और मेरा पर्सनली मानना है कि और थोड़ा बहुत करेक्शन दिख करके ये स्टॉक एक अगेन सपोर्ट 550 तक का ले सकता है और total correction all time high से आपका है तो 35 परसेंट तक का हो सकता है, जहां 25 ऑलरेडी हो चुका है और 10 परसेंट के करेक्शन का एक्सपेक्टेड मुझे और भी इस स्टॉक में दिखता है। अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, आपकी बाइंग ऊपर की है, तो हमने हमेशा से कहा, आप कोई भी मेरा पिछला वीडियो देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि हमने हमेशा से कहा कि रिस्क रिवार्ड फेवरेबल नहीं है। अगर आप फंसेंगे तो बहुत बुरे फंस सकते हैं। अगर ऑलरेडी फंसे हैं तो इस समय एवरेज आउट नहीं करें, 550 तक के लेवल के लिए वेट करना चाहिए। मेरा पर्सनली मानना है कि 550 तक के लेवल्स इजीली दिख सकते हैं, तो फ्रेश बाइंग या फिर एवरेज आउट करने की बिल्कुल गलती नहीं करना चाहिए।